अंडे की बहुत ही tasty और आसान सी रेसिपी जो कि आप चाय के साथ या फिर किसी भी मंचिंग के टाइम पे आप इस स्नैक को बना सकते हैं। बहुत ही आसान और tasty. Welcome है आपका Samad's Kitchen में। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है और इनको हम पतला पतला काटेंगे। जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ इसी तरह से काटिएगा। और जब तक प्याज कट कर तैयार होती है आप मुझे बता दीजिए आप वीडियो कहाँ से देख रहे हैं। बड़ा अच्छा लगता है आप लोग के कमेंट्स जान करके और देख करके कि आप लोग इतनी दूर दूर से अपना प्यार दे रहे हैं। तो अब प्याज को मैंने काट करके एक बॉल में लिया है, नमक डाल दिया है, हरी कटी मिर्च है दो, हरी धनिया है थोड़ी सी और हल्दी है एक चौथाई चम्मच, हींग एक चौथाई चम्मच, कश्मीरी लाल मिर्च एक चम्मच, ज़ीरा एक चौथाई चम्मच और इन सब चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। जब आप हमारे साथ इंटरेक्ट करते हैं तो फेसबुक या फिर जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप देख रहे हैं तो आपको वही पोस्ट मिलती है। अगर आप नहीं करेंगे तो फिर आपसे मेरा वीडियो मिस हो सकता है। ढाँक करके थोड़ी देर रखेंगे ताकि इससे पानी रिलीज़ हो जाए। यहाँ पर लिए हैं मैंने तीन सख्त उबले हुए अंडे और अंडों को हम इस तरह से काटेंगे। आधा अंडा बचा करके रखेंगे जिसको अभी हम यूज़ करेंगे। तो ये मैंने अलग कर दिया है और बाकी बचे हुए अंडों को और बाकी दो पीसेस में ऐसे काटेंगे। तो एक अंडे के चार स्लाइस करने हैं कुछ इस तरह से। और ये सारे स्लाइसेस हो गए हैं। अब हम चलते हैं देखते हैं प्याज को अपनी। तो प्याज ने काफ़ी सारा पानी छोड़ा है और ये थोड़ी सी सॉफ्ट हो गई है। ऐसा करने से इसमें बाइंडिंग अच्छी आएगी। और इसमें डाल दिया मैंने 1 cup बेसन, तो करीब कोई होगा 200 ग्राम के आसपास बेसन। और ये है अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा एक छोटा चम्मच। इनको मिला करके हम एक डो टाइप का बना लेंगे। पकौड़े की तरह बहुत ही लिक्विड वाला हमको नहीं बनाना है, इसको थोड़ा सा हमें थिक रखना है। ज़रूरत के हिसाब से थोड़ा सा पानी डाल लेंगे और एक अच्छा सा डो तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर बेसन तैयार हो गया है और अब ये जो अंडा हमने बचा के रखा था उसको पतले वाले ग्रेटर से ऐसे इसके ऊपर मैश कर देंगे। इससे बढ़िया फ्लेवर आएगा हमारे एग पकौड़ों में। और थोड़ा सा तेल डाल देंगे क्योंकि जो बेसन है वो हाथ में काफ़ी ज़्यादा चिपकता है, तो हल्का सा तेल लगाने से ये मैनेज करने में आसानी हो जाएगी, हाथ में थोड़ा कम चिपकेगा। और बस अच्छी तरह से मिला देंगे सभी चीज़ों को। तो ये बहुत ही मज़ेदार पकौड़े हैं, ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। किसी भी पार्टी में आप बना सकते हैं, शाम के स्नैक में बना सकते हैं। अब हाथ में तेल लगा देंगे क्योंकि बेसन हाथ में चिपके ना ज़्यादा। और बस थोड़ा सा बैटर ले करके थोड़ा सा फैलाएंगे इस तरह से। और ये जो हमने अंडे काट करके रखे हैं उसका एक पीस रख करके इसको कवर कर देंगे। कुछ ऐसा ओवल शेप देते हुए इसको मोड़ देंगे।
बस ये हमारा रोल टाइप का तैयार हो गया है। और यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम है। तेल गरम करने के बाद मैंने गैस को धीमा कर लिया है, मीडियम लो फ्लेम पे कर लिया है और इसको अब इसी आंच पर फ्राई करेंगे। एकदम से तेज़ आंच पर मत फ्राई करिएगा, नहीं तो ये अंदर कच्चा रह जाएगा। ऊपर से इस तरह से तेल डाल देंगे ताकि इवन फ्राइंग हो सके। और जैसे ही हमारे गोल्डन होना शुरू होंगे ये, इसको हम पलट करके दूसरी साइड से भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो ये बहुत ही इंस्टेंट और मज़ेदार एग पकौड़े हैं। यहाँ पर अब ये गोल्डन हो गए हैं। डेली Samad's Kitchen में मैं नई रेसिपी लेकर के आती हूँ, तो प्लीज़ फॉलो कर लीजिए इंस्टाग्राम और फेसबुक पर और सब्सक्राइब करिए यूट्यूब पर। तो अब हमारे पकौड़े जो हैं तो बिल्कुल गोल्डन हो गए, इनको मैं निकाल लेती हूँ। और चलिए अब इनको ट्राई करके देखते हैं कि ये कैसे बने हैं। सॉस के साथ बढ़िया सर्व करिए। अब मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। और ये बहुत ही हमारे tasty, बहुत ही क्रिस्पी, मज़ेदार से एग पकौड़े बनकर तैयार हो गए हैं। तो मिलती हूँ आपसे नई रेसिपी में, तब तक देखते रहिए Samad's Kitchen. Take care, bye bye.